पार्लिमंट में कल कहा बीजे पीकों लोगों ने आपने भाशन दिया भाशन के लिए माफी दीजिए मुझे कहते हैं सही बात बोलने के लिए माफी बोलूं माफी मांगूं भाईयों और भेनों मेरा नाम राहुल सवर कर नहीं है मेरा नाम राहुल गर्दी है मैं सच्चाई के लिए कभी माफी नहीं मांगूगा मर जाओंगा मगर माफी नहीं मांगूगा और ना कोई कांग्रेस वाला माफी मांगेगा माफी नरेंद्र मोदी को मांनी है नरेंद्र मोदी को देश से माफी मांगनी है और उनके जो असिस्टन्ट है अमिद्शा उनको देश से माफी मांगनी है क्यूं मांगनी है मैं आज आपको बताने आया हूँ सबसे पहले सबसे पहले ये देश की शक्ती इस देश की आत्मा इस देश की शक्ती इसकी अर्ध विवस्ता थी अर्ध विवस्ता है नहीं थी पूरी दुनिया हमारी ओर देखती थी कहती थी ये हिंदुस्तान में क्या हो रहा है ये देश अलग-अलग धर्मों का देश अलग-अलग जातियों का देश अलग-अलग विचारधारों का देश मिलकर एक साथ नो परसेंट जीडीपी पर कैसे चल रहा है एक तरफ चीन दूसरी तरफ हिंदुस्तार चिंडिया बोलते थे चिंडिया चाइना और इंडिया दुनिया का भविश्य चाइना और इंडिया और यह देखिए यह प्याज पकड़े हुए आज यह प्याज पकड़े हुए आज दो सो रुपे दो सो रुपे हिंदुस्तान के अर्द्ववस्ता नरेंद्र मोधी ने स्वयम अकेले नश्ट कर दी खतम कर दी आपको याद होगा आज बजे रात को तीवी पढ़ाए भाईयों और बेहनों पाँसो रुपे का नोट हजार रुपे का नोट मैं रद्द करने जा रहा हूँ और हिंदुस्तान के अर्द्ववस्ता को नरेंद्र मोधी ने ऐसी चोट मारी कि आज तक जो नुकसान हुआ वो ठीक नहीं हुआ आपसे जूट कहा आपसे जूट कहा कहा काले धन के खिलाफ लड़ाई है काले धन को खतम करना है ब्रश्टा चार के खिलाफ लड़ना है जूट कहा माताए बेहनों के घरों से जेब से युवाओं के जेब से पैसा निकला और लाकों करोर रुपै अदानी और अनिल अमबानी के हवाले किये उसके बाद का परसिंग टैक्स मनमोन सिंग जी ने कहा चितामरम जी ने उनसे कहा इसको आप बिना पाइलेट प्रोजेक्ट मत लागू कीजिए देश का नुकसान हो जाएगा जो हमने बनाया है पुरे देश ने प्यार से खून पसीने से अर्थ्यवस्ता खड़ी की है नश्ट हो जाएगी नरेंद्र मोधी कहतें नहीं मैं तो बारा बजे रात को गबर सिंग टैक्स लागू करके ही दिखाऊंगा कर दिया और हुआ क्या 45 साल से सबसे जादा बेरोजगारी हिंदुस्तान में आज क्या 9 परसेंट जीडीपी ग्रोफ रेट होती थी आज 4 परसेंट पे पहुंच गए है और वो भी उन्होंने जीडीपी नापने का तरीका बदला जीडीपी नापने का तरीका बदल दिया तो अगर आप हमारे तरीके से पुराने तरीके से जीडीपी नापो तो आज 5 परसेंट जीडीपी ग्रोफ रेट है हिंदुस्तान का बाई और बेनो हिंदुस्तान के सब दुश्मन मैं नाम नहीं लेना चाहता हूँ मगर हिंदुस्तान के सब दुश्मन चाहते हैं और चाहते थे कि हिंदुस्तान की शक्ती हिंदुस्तान की अर्ध्ववस्ता नश्ट की जाए और वो काम दुश्मनों ने नहीं किया वो काम हमारे प्रधान मंत्री ने किया और फिर अपने आपको प्रधान मंत्री देश भक्त कहते हैं पूरा का पूरा पैसा दो तीन उद्योग पतियों को पकड़ा दिया है सब उद्योग पतियों को नहीं इस देश में बहुत सारे इमानदार उद्योगपती हैं और मैं इस बात को मानता हूँ कि अगर किसान इस देश को बनाता है मज़ूर इस देश को बनाता है छोटा दुकांदार इस देश को बनाता है तो इमानदार उद्योगपती भी इस देश को बनाता है मगर पिछले पाँच सालों में नरेंद्र मोधी ने मैं एक नाम लेता हूँ एक नाम लेता हूँ पिछले पाँच सालों में नरेंद्र मोधी ने अदानी को पच्चास कॉंट्राइक दिये है एक लाग करोड रुपे से जादा देश के एरपाट पकड़ा दिये देश के पॉट्स पकड़ा दिये बिना कॉंट्रेक्टे दे दिया क्यों? क्यों दिया? इसको आप क्या कहेंगे? इसको आप चोरी नहीं कहेंगे इसको आप रस्काचार नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे इसको? एक लाग चालिस हजार करोर रुपए कुछ ही दिन पहले 15-20 लोगों का कर्जा माफ किया है आप से आप से टेलेफोन इस्तिवाल करने के लिए 50% रेट बढ़ा देंगे और फिर बड़े से बड़े उज्योग पतियों का साथ हजार करोर रुपए माफ कर देंगे अर्द्वेवस्ता क्या होती है जब तक हिंदुस्तान के गरीब लोगों के पास, किसानों के पास, मजदूरों के पास युवाओं के पास जेब में पैसा नहीं होगा तब तक हिंदुस्तान की अर्द्वेवस्ता आगे नहीं जा सकती मैं आपको समझा देता हूँ माल खरीते हो जब आपके जेब में पैसा होता है आप चीजे खरीते हो खरीतों नहीं खरीते हो शर्ट पैंट जूता मोबाइल फोन काले चश्मे जैसे आपके हैं ये आप खरीते हो जब आप खरीते हो फैक्ट्रिया ये चीजे बनाती है जब फैक्ट्रिया ये चीजे बनात ही है आप ही लोगों को उन फैक्टरिंबें रोजगार मिलता है यह 대해서 पेसा पहले गरीब लोगों यह जेब में डाल किसानों के हाथ में डालो मजदूरों के हाथ में डालो वही पैसा किसान मजदूर छोटे दुकानदार पैसे का प्रयोग करेंगे चीजफे देंगे चीज़े खरीदेंगे डिमांड बनेगा डिमांड बनेगा फैक्ट्रिय बनाएंगे नरेंद्र मोधी ने आप सब के जेव में से पैसा छीन के निकाल दिया